अच्छा नेक्स्ट है हमारे पास सौरभ कुमार भाई हैं, उनको ले लेते हैं स्टेज पर। जी सौरभ भाई।
जी, मेरी आवाज़ आ रही है क्या?
जी, जी, आ रही है जी।
अच्छा, अच्छा। अच्छा मैं जैसे मेरा कोई इज़्म तो नहीं है, मैं एग्नोस्टिक हूँ, जैसे मुझे अ, या आप एथिस्ट भी बोल सकते हैं।
अच्छा। हुँ।
तो और
जो आप बोलेंगे हम वही कहेंगे।
ठीक है, मैं एग्नोस्टिक हूँ। तो मेरा तो क्वेश्चन बहुत बेसिक क्वेश्चन है मतलब बहुत ही बेसिक है कि जैसे अ, कुरान हो या कोई हो, गीता हो या कुछ भी हो, उसमें गॉड का रेफरेंस तो होता है, जो भगवान का रेफरेंस होता है।
अच्छा, ठीक है। हुँ। सही।
तो मेरा बेसिक क्वेश्चन यही है कि भगवान ने ऐसा किया क्यों?
हुँ।
मतलब क्यों?
हुँ।
तो ये मेरा बेसिक क्वेश्चन है और मैं किसी धर्म पे नहीं जाऊँगा, चाहे हिंदुइज़्म हो या Islam हो।
क्या बात
तो बस मैं जानना चाहता हूँ कि हाँ, बोलिए।
मतलब भाई ज़रूर जाना चाहें, लेकिन वो क्या जानना चाहते हैं ये भी तो बता दीजिए ना कि भगवान ने ऐसा किया क्यों?
नहीं, जैसे
खुदा ने ऐसा किया क्यों? किस चीज़ की बात कर रहे हैं आप?
हाँ, कि जैसे ये जो जैसे पूरा ही अ, मानिए ऐसा यूनिवर्स ही बनाया क्यों? जैसे इंसान को ही क्यों बनाया?
अच्छा।
क्या ज़रूरत थी भगवान को?
ठीक है, बस इतनी सी बात है।
या फिर अल्लाह को, जो भी आप लोग मानते हैं।
हाँ, हाँ। इतनी सी बात है।
बस मेरा यही बेसिक क्वेश्चन है, बस।
राइट, क्यों क्वेश्चन है आपका ये?
बस बेसिक क्वेश्चन जैसे एक हर एक चीज़ का कुछ ना कुछ रीज़न तो होना चाहिए, कारण तो होता है उसके पीछे। जैसे भगवान जैसे अ, गॉड का डेफिनिशन है वो हमेशा से
एब्सोल्युटली होता है, हमारे पास पूरी बॉडी ऑफ नॉलेज मौजूद है, ये बताने के लिए कि उसके पीछे कारण क्या है, रीज़न क्या है। लेकिन आपसे मैंने स्पेसिफिकली पूछा था कि आप कौन हैं और जो आप हमें बताएँगे हम आपको उसी तरह ही एड्रेस करेंगे। तो आपने कहा एग्नोस्टिक। आपके एग्नोस्टिसिज्म को मैं सामने रखते हुए मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये सवाल क्यों है आपका?
बस मैं जानना चाहता हूँ।
और अगर आपको वाक़ई एग्नोस्टिक अगर आप वाक़ई हैं ना एग्नोस्टिक, शायद मेरे ऑडियंस को ये शायद ये सवाल मेरा समझ ना आ रहा है कि मैं इतना बेसिक सवाल क्यों पूछ रहा हूँ। लेकिन आप एग्नोस्टिक हैं ना, आपको पता होना चाहिए कि मैं क्वेश्चन क्यों पूछ रहा हूँ, अगर आपको वाक़ई पता है कि एग्नोस्टिक कौन होता है।
हाँ, मुझे प हाँ, तो मुझे पता है क्योंकि मैं जानना चाह रहा हूँ। चीज़ें, जैसे कोई लॉजिकल
नहीं, आप एग्नोस्टिक हैं, आप क्यों जानना चाहते हैं? That is the question I am asking.
जैसे एग्नोस्टिक मतलब मेरा कोई अ, मैं कन्फर्मिस्ट नहीं हूँ, हाँ, यही चीज़ है। और या कोई दूसरा चीज़ है।
Hmm, hmm.
और कन्फर्मेशन के लिए कोई रीज़न या कोई लॉजिक का ज़रूरत होता है।
Define करेंगे एग्नोस्टिक क्या होता है?
क्या-क्या?
हुँ, हुँ। डिफाइन करेंगे आपके नज़दीक एग्नोस्टिक होता कौन है?
जैसे मेरे लिए जो मुझे एक्ज़ैक्टली एग्नोस्टिक का डेफिनिशन मुझे नहीं पता। जैसे मैं खुद को एग्नोस्टिक इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मुझे चीज़ें नहीं पता है।
हाँ। जी।
मुझे नहीं पता है गॉड एक्ज़िस्ट करता है या नहीं, ठीक?
हुँ।
तो जब तक मुझे प्रॉपर लॉजिक या रीज़निंग नहीं मिलेगा, तो मैं कैसे मान लूँ कोई गॉड होता भी है या नहीं भी होता है।
हम्म।
नहीं के लिए प्रॉपर रीज़न चाहिए, जो एथिस्ट होते हैं, जो बोलते हैं बिल्कुल बिल्कुल नहीं होता है गॉड उसके लिए भी
ओह! अच्छा, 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 अच्छा। हाँ, सही, सही, सही मैं समझ गया हूँ। सॉरी मैं आपकी बात Qaiser भाई मेरे ख़्याल से वो गलती से खुद को एग्नोस्टिक उन्होंने जो बोला है बाद में वो कह रहे हैं क्योंकि मुझे कुछ नहीं पता इसलिए मैं कहता हूँ। उसको मेरे ख़्याल से इग्नोरेंट नहीं कहते, Qaiser भाई? एग्नोस्टिक तो नहीं कहते। हाँ, मेरे ख़्याल से गलत लिया।
मेरे मेरे ख्याल में सौरभ भाई गुस्सा ना कीजिएगा, माफ़ी चाहता हूँ, उसको इम्पोस्टर कहते हैं कि जो होता नहीं है वो बन, वो दिखाने की कोशिश करता है। और मैंने इसीलिए रुक रुक के ठहर ठहर के आपसे पूछा है कि एग्नोस्टिक आप अगर हैं तो आप ये सवाल पूछ क्यों रहे हैं, गिवन द फैक्ट कि एग्नोस्टिक्स कंक्लूसिव हैं अपने इस आर्ग्यूमेंट में कि नॉलेज ऑफ और नॉलेज अबाउट गॉड और this entire concept is unknowable, ये आप जान ही नहीं सकते हैं। द फैक्ट कि आपकी पोजीशन ये होनी चाहिए एज एग्नोस्टिक कि आप जान ही नहीं सकते हैं, तो मैं आपको कुछ भी जवाब दे दूं ना, आपको वो एक्सेप्ट करना होगा एज एन आंसर, नॉट कि आप उसको राइट आंसर एक्सेप्ट करें, बट द वेरी फैक्ट कि आप उसके बारे में जान ही नहीं सकते हैं तो आपके लिए हर चीज़ वैलिड है फिर। ठीक है, अगर मैं आपसे कहूँ कि खुदा ने हमें इसलिए बनाया है कि वो अपनी डिशें हमसे साफ़ कराना चाहता है, that should be a valid answer so far as you are concerned because it is unknowable. ठीक, मैं अगर आपसे कहूँ कि अल्लाह ताला ने हमें इबादत करने के लिए बनाया है, you have to accept it. मैं अगर आपसे कहूँ कि खुदा ने हमें बनाया है इसलिए कि कायनात बहुत बड़ी है, उसको चाहिए थे लोग जो उसकी जाके सफाई करें, तो हम सफाई के लिए पैदा किए गए हैं, चांद सितारों पे जाके ब्रश करने के लिए, झाड़ू फेरने के लिए। You gonna have to accept it because so far as you are concerned this whole thing is unknowable. मैं आपके लिए ये कर सकता हूँ कि आपको दोबारा मौका दे दूँ कि आप अपने आप को एग्नोस्टिक के अलावा कुछ और कहें, श्योर हम उस पर बात कर सकते हैं, पर एग्नोस्टिक हैं, there is nothing nothing to talk about.
Okay, तो आप मुझे कुछ भी नाम दे दीजिए आपने जो कुछ कहना है। लेकिन बस मेरा प्रो क्वेश्चन यही है कि क्यों? और वो क्यों का जो आंसर होगा वो लॉजिकली और रीज़निंग होना चाहिए, रीज़नेबल होना चाहिए।
How do you define logic? और अगेन मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ कि जैसे अभी एग्नोस्टिक वाला तजर्बा हमारा हुआ है, थोड़ी देर के बाद आप मुझे कहें कि मुझे लॉजिक का भी नहीं पता।
नहीं, जैसे आप तो सच सब कुछ जैसे आप सब कुछ बोल रहे हैं, फिर वो आंसर नहीं दे रहे हैं चीज़ों का।
नहीं नहीं, देखें, इसलिए मैं देखें आपके आपको तो खुश होना चाहिए कि आपकी बात को कम से कम एंटरटेन कर रहे हैं। वैसे तो वहाँ पे वर्सेस वाले बैठे हुए हैं, उख्तियार शायद कुछ बिजी हैं, वो बिजी ना होती तो आपको कब कब बता चुकी होती कि आप गलत जगह पे आए हुए हैं, यहाँ पे क्वेश्चंस नहीं होते। वो यासर नदीम साहब के पास जाया करें, सैम के पास जाया करें, आमिर हक के पास जाया करें, यहाँ पे वर्सेस होता है आमने सामने, राइट। बल्कि नहीं, बल्कि सिर्फ मुफ्ती यासर साहब ही ये सवाल जवाब करते हैं, बाकी हम में से कोई भी नहीं करता। <laughs> We are done with it.
Okay, okay, फिर फिर तो वो मुझे नहीं पता था इसलिए मैं अगर आप ये नहीं फिर
तो इसलिए यहाँ पे आपने बताना है कि एग्नोस्टिसिज्म है अगर तो वो क्यों बेहतर है, या sure we can have that conversation. तो ये गिला ना करें कि मैं मुझे आप कोई नाम दे दें या ऐसा कर दें, ऐसा नहीं काम चलने वाला।
नहीं, मैं बेहतर मैं इस तो मतलब नहीं फिर आप ये आंसर नहीं दे सकते।
नामकरण थोड़ी हो रहा है भाई यहाँ पे।
हाय हाय!
अगर आप आंसर नहीं दे सकते मतलब।
आंसर नहीं दे सकते।
हाँ, हाँ।
नहीं तो आप बोल दीजिए कि आपके पास नहीं।
आंसर नहीं दे सकते तो?
तो फिर कुछ नहीं, मैं चला जाता हूँ फिर।
जी?
फिर मैं चला जाऊँगा, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ, जवाब हाँ, जवाब अल्लाह ताला ने सब मख़लूक़ात को अपनी इबादत के लिए बनाया है। That's our answer. बात ख़त्म।
नहीं, ये लॉजिकल तो ना आंसर नहीं लग रहा है चलिए।
हाय हाय!
हुँ।
I don't care.
इबादत की ज़रूरत क्या है? तो अल्लाह को ज़रूरत क्या था इबादत कराने की?
Ag agnostic की लॉजिक क्या होती है? एग्नोस्टिक एक चीज़ को एक्सप्लो एक्सप्लोर किए बगैर ये कहता है, मेरी अब सुन लेना।
नहीं, नहीं, फिर आप
एग्नोस्टिक चीज़ों को एक्सप्लोर किए बगैर कहता है कि knowledge about that subject matter is unknowable. वो लॉजिक पूछ रहा है हमसे।
मैं लेकिन इसका कोई लॉजिक है, क्यों इबादत कराना चाहेगा अल्लाह? वो तो हमेशा से एक्ज़िस्ट करता था, उसको इबादत करके अल्लाह को मिलेगा क्या?
अल्लाह की अल्लाह की मर्ज़ी, आपको क्या एतराज़?
उसकी मर्ज़ी मर्ज़ मर्ज़ी, बस।
ना मर्ज़ी मर्ज़ी कोई आंसर नहीं होता ना कि मर्ज़ी, तो क्यों?
तो बट
है ही
उसकी ऐसी मर्ज़ी
मर्ज़ी ना।
एग्नोस्टिक के लिए यही आंसर है।
क्यों है?
एग्नोस्टिक के लिए यही आंसर है।
नहीं।
आप एग्नोस्टिक हैं, आपके लिए यही आंसर है अल्लाह की मर्ज़ी, सो what?
नहीं, ये ये नहीं, ये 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 लॉजिकल आंसर है कि अल्लाह की मर्ज़ी।
नहीं, 1 मिनट सौ सौरभ सौरभ सौरभ
अगर आप ऐसे तरीके से
But it is unknowable.
मुझे ये बताओ सौरभ
आंसर कि मेरी मर्ज़ी, इसकी मर्ज़ी।
Aamir भाई 1 सेकंड, आमिर भाई आमिर भाई मुझे 1 सेकंड दीजिएगा प्लीज़।
सौरभ जी, सॉरी जी। जी, जी।
ये अननोएबल है, जो चीज़ अननोएबल है, वो इलॉजिकल कैसे है आपके लिए?
हुँ।
तो अननोएबल है कहाँ पता है? किसने बताया है?
एग्नोस्टिक्स ने?
एग्नोस्टिक आप छोड़िए, मैं एग्नोस्टिक नहीं हूँ, आप कुछ भी नाम दे दीजिए।
ऐवें ही छोड़ी ऐवें ही छोड़ दी।
लेकिन आप तो एग्नोस्टिक नहीं हैं, तो आप अपने हिसाब से आंसर दीजिए।
कहता मैं एग्नोस्टिक ही नहीं हूँ। <chuckles> Qaiser भाई एथियस्ट एथियस्ट
अच्छा, अच्छा।
अ, ਤੁਹਾਡਾ भला हो जाए।
नहीं रहे। हैं?
<chuckles> ये देख लें अभी कि कितने आपको
चलो इसको कर देते हैं।
नहीं, फिर ये तो बिल्कुल इलॉजिकल आंसर है कि अल्लाह की मर्ज़ी, ये इलॉजिकल आंसर है।
आए हुए 10 मिनट हो गए और एग्नोस्टिसिज़्म ही आपका खत्म हो गया।
हाँ, इलॉजिकल।
अच्छा, अब कोई आपका अगर है ना कोई वर्सेस वाली बात तो करें, जो एज़ एन एग्नोस्टिक आपको जवाब दे दिया है कि अल्लाह की मर्ज़ी, अल्लाह ने इबादत के लिए बनाया है, केस क्लोज़्ड, बात ख़त्म।
ऐसे ये तो कुछ बेवकूफ लोग एक्सेप्ट करेंगे इस चीज़ को उसकी मर्ज़ी और इसलिए बना दिया।
हाँ, हाँ। हाँ।
ये तो
हाँ, अच्छा
हुँ।
बेवकूफ़ी वाला बात है।
ये लफ़्ज़ बेवकूफ़ किसने कहा है?
<chuckles> गया काम से।
हुँ, किसने कहा है?
क्या?
किसने कहा है बेवकूफ़?
क्या किसने कहा?
बेवकूफ़।
क्योंकि ये आंसर ही बेवकूफ़ी वाला है। उसने पूरा यूनिवर्स बना दिया उसकी मर्ज़ी, ये कोई मतलब ही नहीं है।
हुँ, हुँ। ठीक हो गया।
अगर
अच्छा ये 3 भगवानों ने यूनिवर्स बनाया है, एक का काम बनाने का है, एक को सस्टेन करने का है और तीसरे का भी कोई काम है। ये बेवकूफ़ों वाली बात लगती है आपको?
हाँ, बिल्कुल लगती है।
हुँ।
ये बे तो आप क्या कह रहे हैं कि जो हिंदुइज़्म है वो वो बेवकूफ़ी है वो?
हाँ, जिसना जितना भी religion कोई भी religion हो, ठीक?
हुँ, हुँ। या
अगर वो लॉजिकल आंसर नहीं दे पा रहा है तो वो बेवकूफ़ी है।
हुँ, ठीक।
ओके, लॉजिकल आंसर तो वो बेवकूफ़ी है। मुझे ये बताइएगा कि जब आप कहते हैं कि लॉजिकल आंसर तो लॉजिकल आंसर से आपकी क्या मुराद है? आई मीन अ, आप इंडक्टिव लॉजिक की बात कर रहे हैं, डिडक्टिव की कर रहे हैं, किसकी आप बात कर रहे हैं?
जो एक ह्यूमन रीज़न को सैटिस्फाई करे, जो मुझ सच में एक प्रॉपर रीज़न हो। इसका क्या ही मतलब हुआ कि उनकी मर्ज़ी, इसमें तो कोई है ही नहीं, ये कोई आंसर ही नहीं हुआ कि उसकी मर्ज़ी।
हुँ। हुँ।
जैसे आप भी कुछ काम करते हैं, मैं कुछ काम करता हूँ, अगर मुझे कोई
नहीं, नहीं, मैं आपसे मैं आपको लॉजिकली जवाब देना चाहता हूँ ना, लेकिन मेरे भाई मैं अ, just to give you heads up कि मैं अपनी अब टोन चेंज कर रहा हूँ। इज़्ज़त एहतराम से बात हो रही थी, बीच में आपने ये बेवकूफ़ और इस तरह के अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करने शुरू किए, तो मेरा भी राइट तो बनता है ना कोई। इसलिए अब आपसे आपके लेवल पे ही बात होनी चाहिए और वो होगी। मुझे आप ये बताइए, आप कहते हैं ना ये लॉजिक नहीं है, तो आपकी क्या मतलब है इससे? आप एबडक्टिव की बात कर रहे हैं, इंडक्टिव की बात कर रहे हैं या डिडक्टिव की बात कर रहे हैं? बताइएगा, फिर आपको उसी तरह मैं जवाब दूँ।
नहीं, ये को किसी भी क नहीं, जैसे ये किसी भी लॉजिक के अंदर आता है नहीं कि मेरी मर्ज़ी या अल्लाह की मर्ज़ी, ये कोई लॉजिकल ही नहीं हुआ ना, किसी के अंडर नहीं आता ये लॉजिकल।
हुँ, हुँ। हाँ, अल्लाह की कौन-सा नहीं है? एबडक्टिव नहीं है, डिडक्टिव नहीं है या इंडक्टिव नहीं है, बताएँ?
देखिए, आप लॉ उस पे लॉजिकल डेफिनिशन पे मत जाइए। बस सिंपल बताइए कि ये जैसे आपने कोई काम किया, जैसे आप जै जैसे
क्यों ना जाएँ? किसने कहा है? मैं बताऊँ आपको, जिस आदमी को लॉजिक का पता भी ना हो ना कि उसकी टाइप्स कितनी हैं और वो दूसरे को कहे कि आप बेवकूफ़ हैं और वो बग़ैर अपनी टर्म्स को समझे हुए वो अपने आप को वो डिक्लेयर कर दे, आइदर यानी कि उसको एग्नोस्टिसिज्म का ना पता हो और वो कहे कि मैं एग्नोस्टिक हूँ, जो लॉजिकल एक्सप्लेनेशन मांगे लेकिन लॉजिक की टाइप्स का भी ना पता हो, वो बेवकूफ़ नहीं, बेवकूफ़ों का सरदार हुआ करता है। और यकीन करो मेरे भाई, मैं अभी भी इज़्ज़त से बात कर रहा हूँ, अगर अभी भी समझ ना आई तो एक दफ़ा फिर इस तरह का लफ्ज़ इस्तेमाल करो हम मुसलमानों के लिए। I am you know very much assure you that you will regret और पॉसिबली आप दोबारा आएँगे भी नहीं। You still have a chance. इंसानों की तरह बात करें, इज़्ज़त एहतराम से करें, इज़्ज़त एहतराम से करूँगा।
नहीं, आपने सब कुछ बोल दिया लेकिन आपने आपने क्वेश्चन आपने आंसर दिया कि मेरी मर्ज़ी। जैसे आप कोई काम करते हैं, कोई आपसे पूछेगा आप ये क्यों कर रहे हैं?
हुँ, हुँ। मैंने मैंने कब आंसर मैंने कब आंसर दिया है?
तो आप बोले मेरी मर्ज़ी।
मैंने कहा अल्लाह की मर्ज़ी, क्योंकि आप एग्नोस्टिक हैं, आपको एक्सेप्ट करना होगा। मैं अगर आपसे कहूँ ना कि अल्लाह ताला ने आपको अल्लाह ताला ने अपने जूते पॉलिश करने के लिए पैदा किया है, as as an agnostic philosophically speaking you have no other reason. कोई आपके पास रीज़न नहीं है कि आप उसे रिजे रिजेक्ट करें।
नहीं, फिर मैं नहीं अगर आप ये बो बोलेंगे कि अल्लाह ने अप अपने आप अल्लाह ने ह्यूमन को अपने जूते साफ़ करने के लिए बुलाया, तो मैं सिंपल क्वेश्चन पूछूँगा कि अल्लाह फिर जूते पहनने की ज़रूरत क्यों है?
You have to accept it because it is unknowable. हुँ, हुँ। अगर मैं आपको ये कह दूँ
कि वो एक
अगर मैं आपको ये कह दूँ, आपको पड़ेगा नहीं, आप नहीं पूछ सकते ना क्योंकि आप एग्नोस्टिक हैं। It's unknowable, it's unknowable कि अल्लाह को जूते पहनने की क्यों ज़रूरत है।
नहीं, तो आप स आप बोल दीजिए कि आपको नहीं पता है।
You have no comment on that.
तो
आपका कमेंट ही नहीं है ना उस
अच्छा
आप बोल दीजिए मुझे नहीं
पे।
Qaiser भाई ये टाइम ज़ाया कर रहे हैं ये टाइम ज़ाया कर रहे
पता।
जी, जी।
हैं, सॉरी। मैं कह रहा हूँ इससे कोई
आमिर भाई आप बात करना चाहेंगे तो आप 3 2 मिनट में उतार
नहीं, नहीं, इनको उतारें, मैं उतार के नहीं, नहीं, इनको उतार के बात करें। मैंने आजकल ये तरीका रख लिया, इनको उतारें, उतार के बात जी।
सिर्फ़ एक चीज़ हाँ, एक चीज़ मैं सौरभ साहब नेक्स्ट टाइम आएँगे ना, तो खुद को एथियस्ट बना के आइएगा जो कि आप हैं। ये एग्नोस्टिक शोस्टिक वाला ड्रामा ये नहीं चलेगा। और अगर टर्म्स को आपने डिफाइन ना किया और दूसरे को अगर आपने बेवकूफ़ कहने की कोशिश की, my son you will regret that. इज़्ज़त का इज़्ज़त करो, इज़्ज़त कराओ, बड़ी सिंपल सी बात है।
नहीं, फिर भी इस टाइप का कोई आंसर देगा कि आपने कुछ
अच्छा ठीक है, कुमार साहब कुमार बहुत शुक्रिया।
नहीं, मैं इसमें मैं इसी टाइप का दूँगा।
बेसिक लॉजिकल आंसर दिया नहीं, तो
बहुत शुक्रिया।
अच्छा मैं अच्छा मैं इसी टाइप का दूँगा कि जो आदमी इस चीज़ को नहीं मानता ना कि अल्लाह ने अपनी मर्ज़ी और अपनी इबादत के लिए सबको पैदा किया है, वो बड़ा इलॉजिकल आदमी और बड़ा बेवकूफ़ आदमी है।
फिर बेवकूफ़ ही कहा जाएगा।
गो ऑन, केस करें मुझ पे आप, सू मी।
नहीं, ये क्या मतलब हुआ?
बस खत्म, बस
अच्छा,
कि ये इसका कोई
खत्म।
टाटा, फिनिश।
लॉजिक है ना कि इबादत के लिए बने
इजाज़त है।
चलें,
फिर अल्लाह।
बस ठीक, अच्छा वो ठीक, टेक केयर।
ओके, ओके, बहुत।